Good morning students. Welcome to your class students. So student, इस वीक हम अपना सेकंड चैप्टर geography का स्टार्ट करेंगे। हमारे ऑलरेडी हिस्ट्री में दो चैप्टर हो गए हैं, सिविक्स में भी हो चुके हैं। So now geography turn. Chapter number two हमारा लास्ट चैप्टर इस मंथ का, natural resources, land, soil and water chapter name है ये। तो स्टूडेंट अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं। Here is your chapter. Chapter name क्या है बेटा? नेचुरल रिसोर्सेज। हमने ऑलरेडी फर्स्ट चैप्टर पे पढ़ लिया था कि नेचुरल रिसोर्सेज क्या होते हैं। Resources provided by nature to you, to us are called natural resources. जो संसाधन हमें प्रकृति से मिलते हैं उसे हम नेचुरल रिसोर्सेज कहते हैं। और रिसोर्सेज क्या थे, क्या थे definition? Anything that fulfil human needs can be called a resource. जो भी चीज़ हमारी नीड को पूरा करे, ज़रूरत को पूरा करे, वो हमारा संसाधन कहलाती है। तो अभी हमारा नेचुरल रिसोर्स यानी प्राकृतिक संसाधन, और इस चैप्टर में हमें कौन-कौन से नेचुरल रिसोर्स के बारे में पढ़ना है? लैंड यानी कि भूमि, soil मिट्टी, मृदा और water जल। ठीक है, इन तीनों के बारे में हमें पढ़ना है स्टूडेंट। तो स्टार्ट करते हैं chapter student. Outcomes, learning outcomes हमारे लैंड रिसोर्सेज, लैंड यूज और लैंडस्लाइड, यानी भूमि लैंड क्या है, लैंड को हम हिंदी में क्या बोलते हैं? भूमि। तो भूमि संसाधन क्या है, उसका यूज़ कैसे है और लैंडस्लाइड क्या होता है। soil में soil रिसोर्स, मिट्टी जो है मृदा उसे बोलते हैं प्रॉपर हिंदी में। तो मृदा संसाधन क्या है, soil रिसोर्स के टाइप्स क्या हैं, soil मिट्टी भी बहुत तरीके की पाई जाती है तो वो पढ़ेंगे हम, और उसका कंजर्वेशन क्या है, सेव करने के तरीके क्या हैं, water resources and their conservation, जल संसाधन और उसका संरक्षण, उसको बचाने के उपाय। तो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट अपना chapter. So student, you already know about what are natural resources. तो resources that are obtained from nature, जो चीज़ें, जो संसाधन हमें नेचर से मिला है। नेचर क्या है? प्रकृति से, यानी हमने उसे बनाया नहीं है पहले, वो ऑलरेडी इस मतलब वर्ल्ड में एग्जिस्ट करता है और हम उसको यूज़ करके उसे चेंज ज़रूर करते हैं, बट हमने जो मेनली है वो उसको हमने नहीं बनाया। ठीक है, तो जैसे कि कैसे कैसे नेचुरल रिसोर्सेज soil soil क्या है? मिट्टी, है ना? और water पानी land धरती, भूमि एयर हवा, ये सब हमारे एसेंशियल के लिए बहुत ज़रूरी हैं। हमारे ज़िंदा रहने के लिए बहुत ही ज़रूरी होते हैं। और आप देखोगे तो इनका डिस्ट्रीब्यूशन भी प्लेस टू प्लेस अलग होता है। आपने कभी नोटिस किया है कभी कहीं पे जो land मतलब हम जैसे यहाँ रह रहे हैं माउंटेन में जाते हैं पहाड़ों पे, वहाँ अलग है ना यहाँ से कंडीशन और water लेवल भी अलग होता है soil भी अलग होती है तो अलग अलग जगह पर अलग अलग ये जो इन मतलब इन नेचुरल रिसोर्सेज की जो वैरायटी है वो भी अलग अलग देखने को मिलती है। और देखो, इन्हीं सब पे डिपेंड करती है ह्यूमन पॉपुलेशन भी। अब देखो ह्यूमन पॉपुलेशन कहाँ रहना पसंद ह्यूमन पॉपुलेशन मतलब हम हम ही लोग, जनसंख्या, जहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा रिसोर्सेज मिलेंगे लाइफ जहाँ इजी रहेगी, वहीं पे ही तो ज़्यादातर लोग रहना पसंद करेंगे। अब आपको ऐसी जगह पे रहना जहाँ आपको रोज़ टेन किलोमीटर से रोज़ water लेके आना पड़ रहा है और मतलब मार्केट भी बहुत दूर है, स्कूल, कॉलेज सब बहुत दूर तो आप ऐसी जगह रहना पसंद करोगे? नहीं करोगे ना, जहाँ लाइफ बड़ी ही हार्ड हो। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो धरती पे जितना भी land है, वो सभी का सभी land humans habitation के लिए सूटेबल नहीं है। यानी हर भूमि मानव के बसने के लायक नहीं होती है। क्या हम सोचे हाँ भूमि है तो वहाँ इंसान रहता ही रहता होगा? नहीं, ऐसा नहीं है। जो हमारी लाइफ है वो डिपेंड करती है किस चीज़ पे? क्वालिटी ऑफ our life. हमारी जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है also dependent on the three natural resources. जो हमने तीन नेचुरल रिसोर्सेज इस चैप्टर में पढ़ने हैं उन्हीं पे ही डिपेंड करती है। और वो तीन कौन कौन से हैं? Land, soil and water. Okay, तो उस पर हमारी लाइफ बहुत डिपेंड करती है। देखो हमारे लिए water कितना ज़रूरी है, water के बिना हम रह नहीं सकते। Land के ऊपर ही तो हमारे मोस्टली एक्टिविटी ही land के ऊपर हो रही है, और soil मिट्टी भी बहुत ज़रूरी है। तो इस तरीके से ये हमारे डिपेंड लाइफ कैसी क्वालिटी की रहेगी जिसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं। तो अभी हम एक छोटा सा पैसेज पढ़ेंगे, land pollution. आपने बहुत बार पॉल्यूशन के बारे में मेनली पढ़ा होगा बेटा कि प्रदूषण क्या होता है। जब कोई भी चीज़ ख़राब हो रही है, गंदी हो रही है, तो उसको हम पॉल्यूशन कहते हैं। अब land pollution क्या है? Land मतलब भूमि, यानी भूमि प्रदूषण। कैसे होता है land pollution? जब हम जो हमारा land है उसे गंदा कर रहे हैं, उसके ऊपर कूड़ा कचरा फेंक रहे हैं, तो वही हमारा ये देखो, ये जो हमारा लैंड है उस पर हम गंदगी फैला रहे हैं, कूड़ा कचरा डाल रहे हैं, तो यही हमारा लैंड पोल्यूशन हुआ ना, भूमि का प्रदूषण करना। और इसके लिए कौन रिस्पॉन्स, अब देखो ये नेचर खुद से तो नहीं करता ना कि अपने ऊपर उसने कूड़ा कचरा डाला है, इसका डायरेक्टली और इनडायरेक्टली रिलेशन मतलब इस किसके कारण है, ये हमारी ही एक्टिविटी के कारण है। जैसे हम जो वो चीज़ें देखो मोस्टली जैसे प्लांट्स हैं या डेड एनिमल्स होते हैं, वो एक टाइम के बाद आपको पता है कि वो मिट्टी में घुल जाते हैं और उसमें फर्टिलाइज हो जाते हैं, है ना। बट जैसे प्लास्टिक है, बॉटल्स है, ये सारी चीज़ें नहीं जल्दी से घुलती हैं और ये प्रदूषण ही फैलाती हैं। तो हम वो चीज़ें जो केमिकल है, मतलब और हमारा वेस्टेज होता है, ऐसी चीज़ें, फेस्ट, कीटनाशक दवाइयाँ, इंसेक्टिसाइड है, इन सबको खेती में यूज़ करते हैं जैसे, पर ना ये जल्दी से डिसॉल्व नहीं होते हैं, तो इससे क्या होता है, लैंड पे पोल्यूशन बढ़ता है। प्लस इंडस्ट्रीज़ में जो सामान बनता है तो उसका जो वेस्टेज होता है वो भी हम ऐसे, ऐसा मतलब भूमि के ऊपर फेंकते हैं, तो हमारा एनवायरनमेंट डे बाय डे क्या होता है, डिस्ट्रॉय होता है। तो इस तरीके से, और फिर देखो घर भूमि ख़राब है, जिस एरिया में हम रह रहे हैं वहाँ आसपास अगर गंदगी होगी तो उसका इफ़ेक्ट उसमें कीड़े मकोड़े लगेंगे, हमारी ही हेल्थ पर आएगा उसका इफ़ेक्ट, हम ही बीमार होंगे। एनिमल्स के लिए भी बुरा है, ह्यूमन के लिए भी बुरा है, तो इसको क्यों करना फिर, है ना। कूड़े कचरे को, ऐसा कूड़ा कचरा जो धरती में नहीं घुलता है, नहीं समाता है, उसका हमें कुछ और सॉल्यूशन करना चाहिए, ऐसे नहीं फेंकना चाहिए, है। तो मेनली ये मतलब हमने पढ़ लिया पैराग्राफ। तो ये बोल रहा है what is land pollution, land pollution क्या होता है, लैंड पोल्यूशन क्या है, land pollution is the deterioration of the earth. Deterioration का मतलब होता है ख़राब होते चले जाए, अर्थ लैंड सरफेस, यानी जो पृथ्वी है उसकी जो ऊपरी सतह है उसका ख़राब होते चले जाना, भूमि का ख़राब होते चले जाना ही, पॉल्यूट होते चले जाना ही लैंड पोल्यूशन कहलाता है। कोई भी दो कारण बताओ इसके, बहुत सारी हमारी ही activity like we throw chemicals on the soil, हम मिट्टी के ऊपर केमिकल, पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड डालते हैं, या हम इंडस्ट्रीज़ का जो वेस्ट होता है वो सब डालते हैं, तो इससे environment day by day pollute होता है। हमारा over use of land resources, मतलब भूमि का अत्यधिक प्रयोग करना, अच्छा, तो ये हमारे रीज़न हो गए।
अभी आगे क्या बोल रहा है बेटा? देखो हमने यहाँ तक तो ऑलरेडी रीड कर लिया। Why are plains are more populated than mountains और डेजर्ट? माउंटेन कौन सा इलाका होता है? पहाड़ी इलाका। डेजर्ट कौन सा इलाका है? मरुस्थलीय इलाका। अब प्लेन्स कौन से इलाके होते हैं? मैदानी इलाके जिसमें हम रह रहे हैं। तो आप ये बताओ प्लेन्स एरिया जो है वहाँ पे ज़्यादातर लोग क्यों रहते हैं? Because in plains area life is more easier than mountain and desert area. क्योंकि जो जीवन है वो प्लेन्स एरिया में काफ़ी आसान होता है, सारी चीज़ अवेलेबल, फार्मिंग अवेलेबल होती है यहाँ पे, इंडस्ट्रीज़ होती हैं, टेक्नोलॉजी बहुत एडवांस की होती है, जबकि माउंटेन और डेजर्ट एरिया में इतनी पॉसिबिलिटी नहीं होती है, तो वहाँ लाइफ बहुत हार्ड होती है। ओके, तो अब हम अपना पहला जो रिसोर्स है वो स्टार्ट करते हैं। हमारे, हमें इस चैप्टर में तीन रिसोर्सेज पढ़नी है, land, soil and water. तो फर्स्ट वन क्या है हमारा? Land resources. ओके, लैंड क्या हो गया? हमने ऑलरेडी पढ़ लिया है, भूमि संसाधन। अभी बेटा आपको ये ऑलरेडी पता है कि जो हमारा अर्थ है उसमें 71% जो है वो water है। ओके, है ना, और बचा हुआ 29% ठीक है, वो हमारा लैंड एरिया है, है ना, यही है ना। तो 71% water है और जो लैंड एरिया है वो 29% है, यानी उस 29% पे ही ह्यूमन रह रहा होगा। तो लैंड जो है एक मोसिक सॉरी बेसिक रिसोर्स है, because क्योंकि ये सभी तरीके की फॉर्म्स की ऑफ लाइफ को सपोर्ट करता है। अभी देखो जितनी भी जीवित चीज़ें लाइक प्लांट्स हो, ह्यूमन बीइंग हो, एनिमल्स हो, बर्ड्स हो, किसी भी तरीके की वो चीज़ जिसमें भी जान होती है वो सब के सब किसके ऊपर रहते हैं? लैंड के ऊपर ही तो रहते हैं ना। तो इसीलिए हमारे लिए ये बहुत ज़रूरी है। अभी आपको ऑलरेडी ये चीज़ पता है कि जो हमारा 29% अर्थ है वो लैंड है, है ना, मतलब जो अर्थ के सरफेस पर भूमि कितने प्रतिशत में है, 29% में, और बाकी में water है। अब इस 29% में से भी out of this only 30% is fit for human habitation and economic activity. अब जैसे ये मेरा 29% है, आप ले लो, ठीक है, 29% का मैंने एक सर्कल बनाया, इसमें से भी जस्ट जो 29% एरिया है ना वो बहुत अच्छा है ह्यूमन के रहने के लिए, ठीक है। बाकी जो माउंटेन एरिया है या फिर जो डेजर्ट एरिया है वो ह्यूमन के लिए रहने के लिए उतने सूटेबल नहीं होते हैं।
तो ये क्या बोल रहा है कि ट्वेंटी नाइन परसेंट वैसे तो हमारा land है, फिर उसमें से भी अगर हम देखें तो उसका मान लो उसको अब हमने हंड्रेड परसेंट माना तो उसका भी जस्ट थर्टी परसेंट जो है ह्यूमन हैबिटेशन का मतलब होता है मानव के बसने के लिए, रहने के लिए। और इकोनॉमिक एक्टिविटी होता है जो activities which are done for earning the money is called are called economic activity. वो क्रियाएँ जो हम पैसा कमाने के लिए, धन कमाने के लिए करते हैं, वो इकोनॉमिक एक्टिविटी कहलाती है। अब जैसे हम इंडस्ट्रीज़ में काम कर रहे हैं, इंडस्ट्रीज़ लगा रहे हैं, फार्मिंग कर रहे हैं या जो भी काम कर रहे हैं, तो वो भी बेसिकली मतलब आप ये क्या कह रहा है कि इतने में से भी इसके सिर्फ थर्टी परसेंट में ये पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है, क्योंकि जो बाकी का एरिया होता है वो अनइवन होता है। टेरेन, उसका टेरेन का मतलब क्या होता है, जो land का टाइप है वो मतलब ऐसा होता है कि वहाँ पे ये सारी चीज़ें पॉसिबिलिटी उतनी नहीं होती है। माउंटेन एरिया है जैसे कि पहाड़ी, अब देखो पहाड़ों पर, ठीक है, कहाँ से इतनी खेती हो सकती है, कहाँ से यहाँ इंडस्ट्रीज़ लग सकती हैं, तो ठीक है, ऊपर से यहाँ water पोल्यूशन, वो सॉरी water रिसोर्स की कमी होती है। अब देखो जो खाने पीने की चीज़ें, फूड ग्रेन्स, वो भी यहाँ कम उगता है, तो बेसिकली कहाँ से जाता है, जहाँ पे उग रहा है प्लेन्स एरिया से ही तो यहाँ पे जाएगा, है ना। तो इस तरीके से माउंटेन एरिया है, डेजर्ट एरिया है, डेजर्ट में भी देखो एग्रीकल्चर नहीं होता पॉसिबल, because क्योंकि वहाँ soil जो है उस तरीके की नहीं होती है, इतनी हरियाली नहीं होती, water लेवल भी कम होता है काफ़ी। और फिर यहाँ पे काफ़ी देखो हॉट और कोल्ड क्लाइमेट होता है, जो जलवायु है वो बहुत गर्म और पहाड़ों पे बहुत ठंडी और डेजर्ट में क्या होती है, बहुत गर्म। थिक फॉरेस्ट, घने घने जंगल, low lying water logged area, plus पानी की कमी होती है इन क्षेत्रों में, जो पानी का लेवल होता है वो काफ़ी कम होता है। तो इस तरीके से जो सिर्फ प्लेन एरिया होते हैं, प्लेन एरिया यानी मैदानी इलाके, बिल्कुल फ्लैट समतल भूमि, और जो नदियों के किनारे बसे हुए इलाके हैं। अब देखो यहीं से तो नदियाँ गुजरती हैं, आपने देखा होगा प्लेन्स एरिया में से नदियाँ गुजरती हैं और उस वो जो नदियाँ होती हैं वो land को फर्टाइल करती हुई जाती हैं, मिट्टी को फर्टाइल करती हैं। फर्टाइल का मतलब उसे उपजाऊ बनाती हैं, और इसीलिए यही इलाका जो है मोस्ट, मतलब यहाँ का क्लाइमेट, यहाँ की जो फेवरेबल चीज़ें हैं, इसी के कारण मोस्टली ह्यूमन जो है पॉपुलेशन इन प्लेन्स एरिया में रहना प्रेफर करती है, because life जो है यहाँ पे मोर ईजियर, बहुत आसान होती है और एरियाज़ के कंपैरिजन में।
ठीक है? तो अभी ये क्या बोल रहा है, कुछ ऐसे एरिया बताओ वर्ल्ड के जो बहुत ही पॉपुलेटेड है। लाइक अब देखो हमारे ईस्टर्न यूरोप काफ़ी पॉपुलर है। अगर हम इंडिया में बात करें, अगर अपने इंडिया की बात करें तो जो हमारा प्लेन्स एरिया है, जैसे पंजाब है, हरियाणा है, दिल्ली है, यूपी, बिहार, यहाँ पे बहुत पॉपुलेशन मिलेगी। और जबकि अगर हम देखें जम्मू कश्मीर माउंटेन एरिया है और उत्तराखंड है, इन सब में इनके कंपैरिजन में कम मिलेगी। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं स्टूडेंट। अभी क्या बोल रहा है, land use. Land, अब हमने लैंड रिसोर्स तो पढ़ लिया, ठीक है, कि कैसे ह्यूमन लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब उसका कहाँ कहाँ यूज़ होता है, कैसे कैसे, किन किन एक्टिविटीज़ में। तो देखो जो लैंड है वो हमारा बहुत सारे पर्पज़ के लिए यूज़ होता है। एग्रीकल्चर, खेती के लिए, ग्रेजिंग, पशुओं को चराने के लिए, फॉरेस्ट्री, जंगल भी इसी पे होते हैं, इंडस्ट्रीज़, इंडस्ट्रीज़ भी इसी पे, and mining, mining by humans. Mining activity क्या है, वो एक्टिविटी जिनसे हम जो मिनरल्स हैं उनको डिगिंग करके, क्वेरिंग करके अर्थ से निकालते हैं ना खनिज को। तो तो ये सारी की सारी एक्टिविटी कहाँ हो रही है, अर्थ के लैंड के ऊपर ही हो रही हो रही है, है ना। तो मेनली बहुत सारे पर्पस के लिए लैंड को यूज़ किया जाता है। सो बेटा look this map, land use in India. आप इस मैप में देखोगे ये भूमि का इस्तेमाल कैसे, मतलब किन क्षेत्रों में किन किन चीज़ों के लिए ज़्यादा किया जाता है। तो आप अपनी बुक में देखोगे तो ये आपको दिखेगा। अब देखो सबसे पहला कलर देखो, हर कलर किसी ना किसी चीज़ को शो कर रहा है। तो पहला जो लाइट येलो है वो कलर क्या शो कर रहा है, arable suitable for growing crops. ये वो एरिया है जो मोस्टली जहाँ पे क्रॉप्स जो है उग सकती हैं। तो आप देखो इधर हम देखें तो पंजाब है, हरियाणा है, यूपी है, बिहार है, फिर इधर मतलब देखो ये तो मेनली ज़्यादातर चारों हैं ही। और इधर थोड़ा बहुत फिर देखो गुजरात में है, थोड़ा बहुत रा, राजस्थान में, महाराष्ट्र में है बेसिकली। तो ये कलर मतलब किसको शो कर रहा है, फसलें जहाँ उग रही हैं। तो ये चारों में अगर आप देखोगे तो चारों पांचों में तो इनमें पूरा यही कलर है मोस्टली, बहुत ही रेयर दूसरा, यानी यहाँ मोस्टली ज़्यादातर खेती होती है। फॉरेस्ट एरिया जो अब ग्रीन कलर है वो फॉरेस्ट एरिया का है। तो आप देखो इधर देखो जम्मू कश्मीर में, हिमाचल में, उत्तराखंड में, और ये सेवन सिस्टर वाला एरिया देखो सारा ही फॉरेस्ट एरिया है।
और बीच बीच में इधर देखो महाराष्ट्र, ये सॉरी मध्य प्रदेश में, ठीक है, महाराष्ट्र में ग्रीन ग्रीन जहाँ भी है ये फॉरेस्ट एरिया है। Non agriculture area orange colour वाला आप देखो जहाँ बिल्कुल ही खेती नहीं होती है तो वो ऑरेंज कलर का एरिया देखो आप यहाँ पे, जैसे वेस्ट बंगाल में ये वाला इधर है, फिर इधर उड़ीसा में है, थोड़ा बहुत इधर है। अब पर्पल कलर किसको शो कर रहा है? पर्पल पर्पल कलर शो कर रहा है प्लांटेशन। प्लांटेशन क्या होते हैं? प्लांटेशन होते हैं जब जो लार्ज स्केल पे एक ही मतलब क्रॉप उगाई जाती है जिस भूमि पे, उसे हम प्लांटेशन कहते हैं। तो आप असम में देखो पर्पल कलर थोड़ा थोड़ा दिख रहा है, ये टी के प्लांटेशन है यहाँ। इधर देखो कर्नाटक में और केरला में इधर भी कॉफ़ी, टी, बनाना के। फिर ब्लैक पिंक कलर है, light pink scrubs scrubs and grasses, कांटेदार झाड़ियाँ और वो सब, वो तो मेनली डेजर्ट एरिया में और प्लेटी एरिया में ही होता है। तो ये देखो राजस्थान में कितना ज़्यादा दिखाया गया है, इधर गुजरात में है, महाराष्ट्र में है। और लास्ट है अनप्रोडक्टिव लैंड। ये बेसिकली वो है जहाँ पे सब मतलब खेती नहीं हो सकती है और माउंटेन एरिया होता है या डेजर्ट एरिया ये होता है। तो इधर देखो जम्मू कश्मीर में है, इधर हिमाचल, उत्तराखंड और इधर ये राजस्थान का दिखाया गया है अनप्रोटेक्टिव लैंड। तो इस तरीके से ये लैंड यूज़ है भारत में कि कैसे मतलब किन किन क्षेत्रों में आपको अब खुद ही देख के पता चल रहा है कि खेती जो है वो कहाँ कहाँ ज़्यादा होती है, जंगल जंगलों से रिलेटेड एरिया कौन कौन से ज़्यादा हैं। Okay, then factors determining land use. अब जो भूमि का यूज़ हम करते हैं उसके लिए क्या क्या फैक्टर्स यानी कारक या तत्व किन किन बेसिस पे किन किन तत्वों के आधार पर करते हैं। तो फैक्टर्स जो है वो मेनली किन किन बेसिस पे भूमि डिफरेंट डिफरेंट मतलब उसका यूज़ है। सबसे पहला इसमें मेन माना जाता है टोपोग्राफी। टोपोग्राफी का मतलब होता है भू आकृति यानी भूमि की आकृति, ठीक है। तो टोपोग्राफी का मतलब लैंड साइज, स्ट्रक्चर। अभी देखो जैसे ये हमारा माउंटेन है, माउंटेन एरिया, प्लेन एरिया, ठीक है, फिर थोड़ा सा डेजर्ट एरिया या और फिर क्या है प्लेट्यू एरिया, ठीक है। इस तरीके से अलग-अलग जो एरिया है लैंड के, अलग-अलग तरीके की भूमि की जो किस्म है वो टोपोग्राफी में आती है। अब देखो पहाड़ों पे, माउंटेन एरिया में अगर हम सोचे कि वहाँ पे हम बड़ी ट्रेन चला ले तो पॉसिबल है? नहीं है ना। तो इस तरीके से क्लाइमेट, जलवायु। क्लाइमेट के अंदर वेदर इंक्लूड होता है बेटा। बेसिकली क्लाइमेट क्या होता है? जैसे हमारा मौसम है, सुबह कुछ, शाम को कुछ और, एक एक पल में मतलब एक एक घंटे में बदल जाता है। पर जो क्लाइमेट है बेसिकली वो एक निश्चित बड़े एरिया की समझ लो, जलवायु का मतलब क्या है कि उसमें उसका वेदर ऑलरेडी कंसिस्ट है। जैसे अब देखो हमारा क्लाइमेट जो है इंडियन सब कॉन्टिनेंट का, सिर्फ हमारा भारत का नहीं, जो इसकी नेबरिंग आसपास की कंट्री है कि यहाँ दो महीने तीन महीने गर्मी रहती है, फिर विंटर होता है, ऑटम होता है, स्प्रिंग सीजन होता है। तो बेसिकली यहाँ का ये वाला क्लाइमेट है। तो ये कम से कम लगभग जब काफ़ी वो ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती है या बहुत चीज़ें बदलती है तब बीस से पच्चीस साल में चेंज होता है। ठीक है, तो क्लाइमेट अब देखो पहाड़ों पर क्लाइमेट ठंडा मिलता है, प्लेन्स में हीट वाला मिलता है, डेजर्ट में और हीट वाला मिलता है। soil की क्वालिटी आप देखोगे माउंटेन पे आपको soil की क्वालिटी अलग मिलेगी, डेजर्ट में बिल्कुल ही लाइट वेटेड soil होती है, हाथ में लेते ही उड़ती है, है ना। मरुस्थल वगैरह में आपने अगर कभी देखा हो, राजस्थान गए हो, थार डेजर्ट गए हो तो। टाइप्स ऑफ रॉक, पहाड़ों के भी प्रकार होते हैं। ठीक है, तो आपने सेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा ना, इग्नियस, सेडामेंट्री, मेटामॉर्फिक, तो तीन तरीके के पहाड़ होते हैं, रॉक्स होती हैं, चट्टानें होती हैं, सॉरी। अब availability of water and mineral, अब देखो किस तरीके के land पे जो पानी है और खनिज है वो कितने ज़्यादा मिल रहे हैं, कम मिल रहे हैं। तो जो प्लेट्यू रीजन होते हैं उन पे मिनरल्स काफ़ी मिलते हैं, प्लेन्स एरिया में water होता है पर माउंटेन एरिया में water नहीं होता, वहाँ हरियाली होती है। तो हर एरिया की अपनी अपनी क्वालिटी है। साइज़ ऑफ पॉपुलेशन, अब किस भूमि पे किस तरीके, मतलब लोग ज़्यादा कहाँ रह रहे हैं, तो साइज़ ऑफ पॉपुलेशन यानी जनसंख्या का आकार, तो बेसिकली प्लेन एरिया में ही वैसे तो ज़्यादा रहते हैं। अब टेक्नोलॉजी अवेलेबल, मोस्टली जो देखो अब ट्रेन्स है, मेट्रो है, या जो भी टेक्नोलॉजी एडवांस है, एडवांस कंपनी है, फैक्ट्रीज़ हैं, वो सब कहाँ देखने को ज़्यादा मिलेंगी? प्लेन एरिया, समतल भूमि पे ही, क्योंकि और जगह पे ये इनकी पॉसिबिलिटी नहीं होती। तो मोस्टली टेक्नोलॉजी कौन से एरिया में रहेगी? प्लेन एरिया में रहेगी। तो ये कुछ फैक्टर हैं जो जिसके कारण भूमि का यूज़ किया जाता है। Topography, climate, quality and thickness of soil, types of rock, water available and minerals availability, size of population and available technology and capital. Capital क्या होती है? पूंजी, धन, पैसा। ठीक है, तो इस तरीके से हमने ये देखा। तो क्या है बेटा कि जो हाँ लोकेशन है किसी भी प्लेस की और वहाँ पे उसकी कनेक्टिविटी, एक्सेसिबिलिटी, एक्सेसिबिलिटी का मतलब होता है पहुँच, वो डिपेंड करती है लोगों का लाइफस्टाइल कैसा है वहाँ पे, वो लैंड यूज़ पैटर्न कैसा उस मतलब काफ़ी प्रभावित करता है। तो जो ज़्यादातर जो लैंड है वो किस चीज़ में यूज़ किया जाता है पूरे अर्थ में? एग्रीकल्चर में यूज़ किया जाता है। और क्यों यूज़ किया जाता है? बिकॉज़ ह्यूमन को ज़िंदा रहने के लिए क्या चाहिए? फूड ग्रेन्स चाहिए। तो खेती ज़्यादातर भाग में इसीलिए की जाती है ताकि फूड ग्रेन्स उगाए जा सके और ह्यूमन जो है सर्वाइव कर सके। तो इस तरीके से देखो हमने डिटरमाइनिंग फैक्टर देखे बेटा लैंड के। इसके अलावा देखो लैंड जो है वो क्लासे मतलब ओनरशिप के अकॉर्डिंग भी इनको क्लासीफाई किया गया है। भूमि जो है उसको स्वामित्व के आधार पर भी बांटा गया है। देखो एक है प्राइवेट लैंड और एक है कम्युनिटी लैंड। प्राइवेट लैंड क्या होता है? Private land is a land of a group और a individual, but community land is owned by a community of that region. Basically अब देखो आपका अपना घर है, वो आपका है, आपके फादर का है, तो वो आपकी प्राइवेट भूमि है ना, प्राइवेट लैंड है। पर उस जहाँ जिस एरिया में आप रह रहे हो वहाँ का पार्क है, कम्युनिटी सेंटर है, वो जस्ट आपका नहीं है ना, बल्कि वहाँ रहने वाले सभी लोगों का है, हर कोई उसे यूज़ कर सकता है। तो प्राइवेट लैंड जो होता है वो या तो किसी एक इंडिविजुअल, एक व्यक्ति या फिर कोई भी फैमिली या ग्रुप हो वो यूज़ करते हैं अपने नीड के अकॉर्डिंग। और कम्युनिटी लैंड पूरे समुदाय का होता है जो वहाँ पर रह रहे होते हैं, जैसे पार्क हैं, कम्युनिटी सेंटर हैं, ये सब। तो उसे हम कॉमन प्रॉपर्टी यानी सबकी संपत्ति कहते हैं। अभी आपको पता है पहले जो था हमारी इतनी पॉपुलेशन नहीं थी, वर्ल्ड में इतनी पॉपुलेशन नहीं थी, तो मेनली बहुत कम एरिया पे एग्रीकल्चर होता था। लाइक जैसे ये हमारा एरिया है, पूरी भूमि है, तो थोड़े से पार्ट पे खेती हो जा रहा था और काम चल जा रहा था। लेकिन जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ने लग गई तो अब भाई जंगलों को जो थे काट काट के खेती के लिए बढ़ाया गया, क्योंकि जनसंख्या बढ़ी तो उनको खाने के लिए अनाज चाहिए, रहने के लिए घर चाहिए, तो उनके लिए हाउस भी बनाने पड़ेंगे भाई, ठीक है, काम करने के लिए फैक्ट्री चाहिए, इंडस्ट्री चाहिए, वो भी बनाने पड़ेंगे। तो जो बेटा लैंड का पैटर्न है वो काफ़ी चेंज हो चुका है और टाइम के साथ साथ, ठीक है, हमारी रिक्वायर, क्योंकि पॉपुलेशन इंक्रीज़ हुई, नीड्स इंक्रीज़ हुई, तो पहले जो खाली भूमि थी अब वो भी यूज़ में आ रही है। तो बहुत सारे फॉरेस्ट जो थे उनको कट किया गया सेटलमेंट के लिए, बसने के लिए, फसलें उगाने के लिए, इंडस्ट्रीज़ के लिए यूज़ किया गया। पर अगर सारे फॉरेस्ट हम कट देंगे, ग्रीननेस ही नहीं रहेगी, तो वैसे भी ऑक्सीजन ही नहीं आएगी, तो, तो भी हम ज़िंदा नहीं रह सकते। तो काफ़ी टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया, तो पहले से लैंड का जो पैटर्न था वो काफ़ी चेंज हो चुका है।
एग्जाम्पल के लिए ये बता रहा है अमेजन बेसिन सेवेंथ क्लास में आपने पढ़ा होगा, उनकी देखो कितने चेंज हो गया लैंड यूज़ पैटर्न। और जो पैराराइज, ये भी आपने सेवेंथ में पढ़ा होगा, नॉर्थ अमेरिका के थे, वहाँ भी cultivation of food crops possible हो पाया, पहले नहीं था इतना, लेकिन अब खेती भी की, की जा रही है, वहाँ रोडवेज़ रेलवेज़ भी बनाए गए, जबकि पहले इतना नहीं था। तो भूमि का जो यूज़ था वो टाइम के अकॉर्डिंग और नीड के अकॉर्डिंग क्या हो गया, चेंज हो गया है। जो मोस्टली पॉपुलेशन वर्ल्ड की है वो डे बाय डे इंक्रीज़ हो रही है, जनसंख्या बढ़ रही है तो उनकी नीड भी बढ़ रही है। तो इसके लिए फॉरेस्ट लैंड को एग्रीकल्चर लैंड में, यानी जो जंगलों वाली भूमि थी उसको खेती योग्य भूमि में बनाया गया। फिर काफ़ी सारे लैंड को इंडस्ट्रियल लैंड में बनाया गया, जहाँ इंडस्ट्रीज़ लगाई गई, बिल्डिंग्स, रोड, हाउसेज वगैरह बनाए गए। तो इससे लैंड पैटर्न जो है काफ़ी चेंज हो चुका है। कल्चरल चेंजेस हुआ। तो अगर हम सर्वे करके देखें ना कि किस तरीके का चेंज हुआ है लैंड यूज़ पैटर्न मेनली, तो जो मैक्सिमम लैंड जो चेंज हुआ है बेसिकली वो ह्यूमन की नीड के कारण ही चेंज, ऐसा थोड़ी ना अपने आप से हुआ है। जो a plan for land use should be prepared so that limit, अब हमें भूमि जो है भाई देखो अब लिमिटेड है तो इसको एक योजना के साथ यूज़ करना चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा, अब देखो आपने देखा होगा अब मेनली लोग अपार्टमेंट्स में रहने लग गए हैं। क्यों? क्योंकि इतनी प्रॉपर्टी है ही नहीं, इतना लैंड है ही नहीं कि सब अपना इंडिविजुअल अलग अलग घर बना ले। उसमें क्या है कि एक ही लैंड पे भाई बहुत सारी टेन टू ट्वेल्व स्टोर्स की बन जाते हैं, यानी दस बारह मंजिलें बन जाती है, उसमें लोग रहते हैं। तो क्या रीज़न है? क्योंकि अब लैंड तो और बढ़ नहीं सकता है, तो लिमिटेड एरिया को ही कैसे करके मतलब यूजेबल बनाना है हमें। सो, इसीलिए ये बोल रहा है कि ये जो है बहुत ज़रूरी है। तो हमें जो है मेनली मतलब लैंड को मैनेज करना है, उसके यूज़ को ठीक तरीके से मतलब संभल के प्लानिंग के साथ यूज़ करना है, क्योंकि ये जो water है, soil है, ये सब नेचुरल रिसोर्सेज हैं। और लैंड पे देखो सिर्फ हमारी लाइफ नहीं, एनिमल्स की, प्लांट्स की, सबकी लाइफ डिपेंड करती है। तो मतलब इस तरीके से एनवायरनमेंट को कोई नुकसान ना हो, अच्छी रहे सबकी लाइफ, water अवेलेबिलिटी रहे, सारी चीज़ें रहे, इसके मतलब सभी के लिए यूजेबल के लिए रहे, तो हमें इसके लिए स्टेप उठाना है बेसिकली। तो स्टूडेंट आज की क्लास में इतना ही पढ़ेंगे, आगे का हम नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे। Thank you.